Hello everyone, Chandan Indian cooking में सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं पड़वारे की सब्ज़ी। इसको टकोरे भी बोलते हैं और देसी पड़वारे रहते बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनते हैं। सॉरी मैं वीडियो नहीं डाल पाई, रेगुलर मैं गांव गई थी, मगर अब मैं रेगुलर वीडियो डालूँगी। Hello friend, Chandan Indian cooking में सभी का स्वागत है। अगर आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए Chandan Indian Cooking तो कर लीजिए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो देखिए ये यहाँ पे लिया है, अच्छे से हमने साफ़ कर लिया पानी से, तीन चार पानी से हमने साफ़ किया। क्या है कभी कभी तो झाड़ में भी मतलब रहता है, कभी कभी ज़मीन में रहता है जिसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा रहती है। इसको अच्छे से पानी से साफ़ कर कर के कट करना है हमको। इस तरीके से कट करना, दो भाग भी कट कर सकते हैं और चार भाग भी कट कर सकते हैं। ये देखिए आधा के जी पड़वारा है ये। अगर इसकी क्वांटिटी अब आप लोग को ज़्यादा क्वांटिटी बना दे, इसमें आलू भी मिक्स करेंगे। मैं इसमें आलू मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए तो दो आलू में इसको कट कर लिया। और गांव का आलू भी बहुत टेस्टी रहता है, जितना अच्छा ये पड़वारा टेस्टी रहता है। ये मेरे पापा लेके आए थे पड़वारे, और मेरा तो फास्ट भी है। जब भी मैं मेरे को नहीं खाना था, मैंने बोला पापा से मुझे भी मतलब बहुत अच्छा लगता खाना, तो बोले व्रत तुम्हारा जब ख़त्म होगा उसके बाद हम और ला देंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है देखिए धनिया, मिर्च, लहसुन और गरम मसाला पिसा हुआ है, इसी में डाल दिया है। यहाँ पे रख दिया कढ़ाई, चूल्हे से आज मैं बनाने वाली हूँ सब्जी। तो मैं यहाँ पे चूल्हे में चढ़ा दिया कढ़ाई और मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल से बहुत अच्छी सब्जी बनती है। गांव का तेल तो वैसे भी कढ़ाई में डालते तो आँख में झार आती है। यहाँ पे ना मैं लिया है देखिए प्याज कट करके और लहसुन और मिर्च लिया है, मगर वो लाल हो गई है। हरी मिर्च आसानी से मिलता नहीं है गांव में, हरी रखते हैं मगर वो लाल हो गई, उसी को हमने कट कर लिया है। देखिए उसको हमने अच्छे से तड़का लगा दिया है और हमारा मतलब जो प्याज और मिर्च लहसुन है अच्छे से भुन गई है। जो पिसा हुआ मसाला है जो हमने सिलबट्टा से बनाया उसको अच्छे से हमको भूनना है और थोड़ी सी हल्दी डालना है। जो हमने नमक डाला है इससे और अच्छी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। हमने डरा वाला नमक डाला है और अच्छे से हमारा देखिए मसाला भुन गया है। अब हम डालेंगे पड़वारे। ये पहले हम पड़वारे देखिए भूनेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमको चला लेना है कि मसाला हमारा ना लग पाए। कि गैस है ना तो उसको हम बिल्कुल धीमा कर देते हैं तो जलने का वो नहीं रहता, मगर आग भी हम बिल्कुल लो ही रखेंगे, ज़्यादा करेंगे आग अगर तेज़ तो हमारे जो सब्जी है तो जल जाएगी। अब हमारे जब पड़वारा भुन गए अच्छे से तो अब हम आलू डालेंगे। क्या ना पड़वारा जो है थोड़ी टाइट रहते हैं और आलू सॉफ्ट रहते हैं तो जल्दी पक जाते हैं। तो सब्जी हमारी देखिए पक करके रेडी है। आप लोग का अगर मेरे वीडियो सब्जी की पसंद आए पड़वारा की तो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अब मैं रेगुलर वीडियो डालूँगी, कोई दिक्कत नहीं। अब मैं आ गई हूँ बंगलौर। अगर आप लोग वीडियो पसंद आए तो thank you.